सलाम आलकुम, सभी को रमजान इद मुबारक, अभी राजननागर मैला देवर पर एरिया में हर जेगा जिदर कंटेन्मेंट क्लस्टर से जिदर भी पॉस्टिव केसे साया है, उदर फेंसिंग लगा के सव गरों के उपर फेंसिंग लगा हुआ है, ए पूरा एरिया में जो भ सभी राइस होने दो, चावल होने दो, ने तो कुछ वेज़ेबूल्स होने दो खरीदना है, तो उनको अंदर ही हम पहुंचा रहे है, हम सभी पबलिक से निवेदन करते हैं कि जो भी है, सभी गरों में ही रहे, कोई भी बाहरन मत आना, और अभी में 7 तक, में 7 तक अभी ल मास्क रखना है, और पबलिक स्पिटिंग नहीं करना है, और एक दो विलर गाड़ी में एक ही बंदा, और अगर फोर विलर है तो दो आदमी जा सकते हैं, वो भी सुबा छे बजे तक, सुबा ही जो भी करीदना है, और शाम को पूरा कर्फ्यू होगा, कर्फ्यू के बाद म उनका गाड़ी सीज किया जाएगा, और हम सबसे अभी निवेदन करते हैं, सभी टेंपल, मस्जिद और चेर्चेस में, कोई भी खुला नहीं होगा, सभी जगा बंध है, और जिसी को भी प्रेयर करना है, तो गर में प्रेयर करने के लिए हम रिक्वेश्च कर रहे हैं, और अभी आने वाले रमजान इद के दिन भी हम सब को गुजारिश कर रहे हैं, कि आप गरों में रहें, गरों में ही आपका प्रेयर करें, और जो भी आपको फल चाहिए, ने तो ड्राइफ फूर्स चाहिए, वो अभी से ही वो खरीद के गर पे रखें, ताकि आप बाहर आने क कोई भी आवशक तरहां नहीं पड़ेगा, इसलिए वह हम सभी हमारा मुसलमान भालों को रिक्वेश अभी गरों में रहके गरों में ही रमजान इद का प्रेयर्स करने के लिए हम सब को रिक्वेश्ट करें और एक बात है कि अभी करोना वेरिस बहुत जल्दी से फैल रहे हैं अभी इदर भी दो केसेस ऐसा आया हुआ है जिसमें एक जो फल बेज रहे हैं उनको भी आया है और दूसरे बंदे जो होटल में काम करते हैं उनको भी आया है अभी दोनों लोगों को भी कोई भी दूसरे देश से वापस आने का हिस्टी नहीं है और कई डिल्ली मरकर्स भी नहीं गया हुआ है पर इदर ही राजनेनगर एरिया में जो चाई बेशते हैं एक बंदा और दूस से फिर आपके परिवार को भी आएगा इसलिए आप हम रिक्वेश्ट करें कि सभी घर में रहिए कोई भी बाहर निकलना है तो सिर्फ सुबह आके कुछ खरीदना है तो खरीद के आप चले जाए और शाम को कोई भी बाहर निकले तो उनका गाड़ी अभी जो किरना शाप ह है ने तो कुछ दूद का शाप है मेडिकल शाप से और जिदर फल वगरा वेज रहे हर जेगा भी पब्लिक खुद सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है जिदर भी बैंक में जा रहे है पाईसे आ रहा है बोलके उदर भी आप एक बात यह समझ लिए कि जो बैंक में पैसा आय है वो बैंक में रहेगा वो कई नहीं जाएगा तो इतना जिल्द बाजी में उदर जाके उसों लेने के जरूरत नहीं है एक दो दिन रुकने के बाद भी ओले सकता है अब जिदर भी जाए क्यू लाइन मेंटेन करो और एक आदमी दूसरे आदमी के बीच में तीन फीट का दिस्टेंस मेंटेन करने के लिए हम सबको गुजारिश करें एरिया में हमारा शिंशाबाद जोन में 18 पॉस्टिव केसस आया अभी तक उसमें से राजिंदर नगर एरिया में और मैलार देवरपली में 15 तक केसस आया हुआ है और 9 तक क्लस्टर्स बना हुआ है बंदला ज़ेगा हम कंटेनमेंट क्लस्टर्स मेडिकल जी एच एमसी सानिटेशन और पॉलिस डिपार्टमेंट पुरा फेंसिंग किया हुआ है और हर जगा सबका सेथ कैसा है सबका तब्यात कैसा है पुरा चेकर है मेडिकल टीम्स अगरा और हम पूरे कंट्रोल में हैं पर अभी पब्लिक के रिक्वेस्ट कर रहे है कि अभी करोना वेरिस ज्यादा फेल रहे है तो आप कोई भी बाहर मत निकलना और कभी जरूरत पड़े तो मास्क पेंट के ही बाहर में सब्सक्राइब